भोजन में तीखा और मीठा भोजन को तौर तरीकों के अनुसार किया जाए तो हमारे यहां भोजन की शुरुवाद भले ही तीखे से हो लेकिन भोजन के अंत में हमेशा मीठा ब्यंजन खाया जाता है इसके पीछे का वैग्यानिक तरकी ये है कि शुरुवात में तीखा भोजन करने से हमारा पाचन तंत्र ठीक तरीके से कारी करना शुरू कर देता है और अंत में मीठा व्यंजन खाने से अमल की तीवरता कम हो जाती है इसके अलावा मीठा खाने के बाद आप भोजन से पूरी तरह से संतुष्ट हो जाते हैं और ये आपको प्रसन्यता प्रदान करता है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकॉन जरूर क्लिक करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें आप कैसे वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट्स के जरीए अपने सुझाओ दें अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी शेयर करें